दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती इंफरमेटिव वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तो आज हम आपको समार्ट टिकनोलजी के परड़क्ट फैक्टरी में बनते हुए दिखाएंगे। ऐसी ऐसी चीज़ें हम आपको फैक्टरी में बनते हुए दिखाएंगे जिनका हर एक को पता होना चाहिए ये सब चीज़ें फैक्टरी के अंदर कैसे बनती है दोस्तो हम बहुत ही ज्यादा मेहनत करके वीडियो बनाते हैं इसी लिए हमारी मेहनत का फल आपका वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है तो चलिए नमबर वन पर दूर भीनी करते हैं स्मार्ट मुबाइल मैनुफेक्टरिंग परसेस से दोस्तो आज के दौर में मुबाइल हर इनसान की जरूरत बन चुका है बिना मुबाइल के इनसान की जिनकी अब हदूरी लगती है तो इसलिए दोस्तों आप जिस स्मार्ट मुबाइल फून को चलाते हैं वो फैक्टरी में कैसे बनता है ये सब कुछ जानते हैं आसान तरिके और आसान अलफाज में जिससे हर कोई अच्छी तरह से समझ सके दोस्तों फैक्टरी के अंदर मुबाइल बनाने के लिए सबसे पहले मुबाइल की बॉड़ी को तियार किया जाता है मुबाइल की बॉड़ी को त्यार करने के लिए सबसे पहले एक ऐलूमिनियम की बड़ी शीट को इस मशीन में रख कर मुबाइल के साइस के मुताबिक शीट के छोटे-छोटे पीस्त काट लिए जाते हैं फिर इनको जहां-जहां से काटना, सुराह करना या स्क्रू लगाने होते हैं वहां-वहां से इस मशीन की मदद से मुबाइल की इस बॉड़ी को काटा और सुराह किये जाते हैं जहां एक ड्रिल मशीन बॉड़ी में स्क्रू होल बना रही है मुबाइल फून को अच्छी लुक देने के लिए एक CNC मशीन की मदद से इसकी बॉड़ी को अच्छी तरह से पॉलिश कर लिया जाता है फिर आखिर में इन मुबाइल कवर को पानी से अच्छी तरह दोने के बाद ये पूरी तरह से त्यार हो जाते हैं मुबाइल की बॉड़ी त्यार करने के बाद भी बारियाती है टच स्क्रीन की मुबाइल की टच स्क्रीन को त्यार करने के लिए सबसे पहले फैक्टरी के अंदर बहुत बड़े कलास को मुबाइल की स्क्रीन के साइज के मुताबिक कार्ट लिया जाता है जिसके बाद कटे हुए कलास को अच्छी तरह से पॉलिश कर लिया जाता है जिसके बाद इनको पानी की मदद से क्लीन कर लिया जाता है अच्छी तरह से साफ करने के बाद टच स्क्रीन पर कोडिंग की जाती है कोडिंग करने के बाद मुबाइल की ये स्क्रीन पूरी तरह से तियार हो जाती है फैक्टरी के अंदर स्मार्ट फून बनाने के लिए सबसे पहले LCD टच्स्क्रीन का विज्विल इंस्पैक्शन होता है दोस्तो मुबाइल फून की स्क्रीन का मुबाइल में बहुत आहम काम होता है जिसकी वज़ा से टच को 100% परफेक्ट होने के बाद ही इस टच पैनल को एक कनवेर के जरीए आगे बेजा जाता है यहां गलू मशीन की मदद से टच पैनल के चारो तरफ गलू लगाई जाती है और फिर इस मुबाइल पैनल को बॉड़ी के साथ जोड़ कर आगे भेज दिया जाता है अब बारी आती है printed circuit board यानी PCB लगाने की जिसको मुबाइल का दिल भी कहा जाता है इसी PCB के अंदर मुबाइल के सारे electrical parts नस्प किये जाते है सोल्डिंग के दुरान इसका कोई भी part खराब ना हो इसलिए इस पर paper tape लगाई जाती है फिर इस PCB पर front camera और back camera fit किया जाता है अब PCB पर water level paste किया जाता है ये एक तरहां का white sticker होता है अगर phone पानी में गिरता है तो मुबाइल की service के वक्त पता चल जाता है कि ये मुबाइल पानी में गिरा था क्यूंकि मुबाइल जब पानी में गिरता है तो इस स्टिकर का रंग लाल हो जाता है अब बारी आती है माइक्रोफून लगाने की जो के मुबाइल का काफी इंपोर्टिड हिसा होता है जिससे आपकी आवाज दूसरे मुबाइल तक पहुँचती है इस माइक को PCB के सबसे नीचे लगाया जाता है और सबसे उपर लगाया जाता है स्पिकर और फिर बारी आती है वाइबरेटर लगाने की मुबाइल का PCB और मुबाइल किस तरह से काम करता है इस पर बनी एक 2D एनिमेशन वीडियो आप दूरबीनी पर देख सकते हैं जिसको देखने के बाद मैं पूरे दावे से कह सकता हूँ कि आपकी मालूमात में कई गुना तक इजाफा हो जाएगा आपको इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड़ पर मिल जाएगा PCB त्यार होने के बाद इसको पहले से त्यार स्क्रीन पैनल और बोडि के साथ जोड दिया जाता है और मुबाइल के साइट पर वॉलिम और पावर बटन को नस्ब कर दिया जाता है जिसके बाद मुबाइल में वाइफाई और जी एसम को फिट किया जाता है जिसके बाद भारी आती है इसके केमरे पर स्टिकर लगाने की अब भारी आती है Mobile Phone की टेस्टिंग की सबसे पहले Radio Frequency टेस्ट की जाती है दोस्तो Radio Frequency की मदद से हम Mobile से बात कर पाते हैं ये किस तरह से काम करती है इस पर भी आप एक तफसीली वीडियो देख सकते हैं जिसका मैंने आपसे पहले जिकर किया है लिंक डिस्क्रिप्शन और वीडियो के एंड पर मिल जाएगा रेडियो फ्रिकेंसी की टेस्टिंग ओके होने के बाद फिर मुबाइल का टच टेस्ट किया जाता है ये टेस्ट पास होने के बाद मुबाइल की स्क्रीन, माइक, स्पीकर, ग्रैफटी, सेंसर, फ्रन्ट कैमरा, बैक कैमरा और फ्लश लाइब इन सब चीजों को अलग अलग ये सारे टेस्ट पास होने के बाद एक रबोटिक मशीन इस मुबाइल फून के सारे स्क्रू लगाती है मुबाइल फून के सारे पेच लगाने के बाद आपका स्मार्ट फून बन कर त्यार हो जाता है अब बारी आती है इसको पैक करने की पैकजिंग लाइन पर असंबल मुबाइल पर इंटरनेशनल मुबाइल इक्वीक मिन्ट अडंटी यानि IMEI नंबर लगाया जाता है फिर एक अमपलॉई मुबाइल के बैक कवर लगा कर मुबाइल की असंबलिंग कम्पलीट करता है मुबाइल की पैकजिंग करने के बाद मुबाइल को मार्किट में सेल होने के लिए भेज दिया जाता है क्या आप जानते हैं कि ये फैक्टरी हर साल तीन करोड मुबाइल बनाती है मुबाइल चार्जर फैक्टरी मेकिंग दोस्तो मुबाइल को पावर देने के लिए मुबाइल को चार्ज करना बहुत ज़रूरी होता है तो चलिए जानते हैं कि इस मुबाइल चार्जर को कैसे बनाया जाता है दोस्तों मुबाइल चार्जर बनाने के लिए सबसे पहले चार्जर की बॉड़ी को त्यार कर लिया जाता है जिसके लिए खाम रॉब मटीरियल प्लास्टिक के दाने HDPE और पॉली उमर को एक मेल्टिंग मशीन में डाला जाता है जिससे ये मटीरियल इस मशीन के अंदर एक पेस्ट की शकल इखत्यार कर लेता है और इस मशीन के साथ लगी एक मॉल्डिंग मशीन जो के इस पेस्ट को चार्जर की बॉड़ी की शेप देकर बाहर निकालती रहती है इस तरह से चार्जर की बॉड़ी को पहले त्यार कर लिया जाता है फिर इस charger की body के अंदर crunch के लिए plug को लगाया जाता है जिसके बाद charger के सबसे important part इसकी circuit को बनाया जाता है यहाँ इस machine में एक plain electrical plate को रखा जाता है यह machine इस electrical plate पर circuit की सारी wires को चाप कर एक conveyor के जरीए इस circuit plate को एक दूसरी machine में भेज देती है जहाँ पर यह machine इन सबी wires को इस circuit board पर बड़ी ही speed से त्यार कर देती है और फिर यह machine charger की circuit को पूरी तरह से त्यार करने के बाद एक conveyori belt के जरीए आगे भेज देती है फिर इस circuit को computer की मदद से अच्छी तरह से चेक किया जाता है कि कहीं कुछ misprint तो नहीं हो गया जिसके बाद इस circuit को एक automatic machine की मदद से capacitor, input और output को लगाया जाता है इन चीजों से मुबाइल charger मुबाइल को चार्ज करता है चार्जर का काम voltage को मुबाइल voltage में तबदिल करना होता है जिसके बाद इस circuit को एक conveyor के जरीए आगे भेजा जाता है जहां पर इस circuit में कुछ employees USB port के लिए solding करते हैं और फिर सबसे आखिर में इस circuit को इसकी body में डाल दिया जाता है और साथ ही USB wire को भी fit कर दिया जाता है और फिर charger के उपर plug वाले हिस्से को लगाया जाता है जिसके बाद charger की पूरी testing की जाती है कि ये mobile ampere ठीक दे रहा है सब कुछ ठीक होने के बाद एक hydraulic machine की मदद से मुख्तलिफ companies अपने अपने नाम की मोहर लगाती है और सबसे आखिर में इसको pack करके बजार में बिगने के लिए भेज दिया जाता है तो इस तरह से इन चीजों को factory में बनाया जाता है और हाँ दोस्तो सबसे जरूरी बात हमने ये वीडियो बहुत मेहनत करके बनाई है इसलिए हमारी मेहनत का फल आपका इस वीडियो को लाइक करना है दोस्तो आपके इस वीडियो को लाइक करने से हमें बहुत खुशी मिलती है जिसके वजह से हम अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश हमेशा करते रहते हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा आपका किमती वक्त देने के लिए बेहस शुक्रिया किमता किमते रहते हैं